नमस्कार, आप देख रहे हैं ईच एंड एवरीथिंग चैनल। मैं हूँ आपके साथ मनस्वी राज। तो आइए चल आज तो आइए आज हम बात करने वाले हैं patterns के बारे में। पैटर्न होते क्या है? हम अक्सर सुनते हैं पैटर्न, चलो पैटर्न पढ़ना है या सिलेबस में पैटर्न पढ़ने के लिए आएगा या तो पैटर्न अधिकतर जब हम सोचते हैं तो वो हमें ज्योमेट्रिक पैटर्न याद आता है हमेशा, लेकिन कोई पैटर्न ऐसे ऑफ कोर्स हम नॉर्मली अगर देखते हैं तो पैटर्न या सिंपल नंबर्स का पैटर्न होता है। लाइक like, हम ऐसे पैटर्न देखते हैं कि ओके ये आया देन ये इस तरीके से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह में होते हैं, या आप इस तरीके से भी देख सकते हैं लाइक वन आया देन थ्री आया देन फाइव आया, तो अगला नंबर क्या होगा बताइए। तो uh, तो इस तरीके से बहुत सारे आते हैं। लेकिन आज हम पैटर्न तो बात करेंगे, पैटर्न तो है लेकिन मल्टीप्लिकेशन के साथ। तो क्या है ये पैटर्न, आइए चलिए शुरू करते हैं। आप व्हाइट बोर्ड पे देख सकते हैं कि दो patterns, मतलब दो मैंने मल्टीप्लिकेशन के वो आप टेबल जैसा लिख रखा है। वन नाइन ज़ा, ट्वेल्व नाइन ज़ा, वन टू थ्री नाइन ज़ा, वन टू थ्री फोर नाइन ज़ा, वन टू थ्री फाइव इंटू में multiply by nine, multiply by nine, one two three four five six multiply by nine. अच्छा, तो इसमें पैटर्न फॉलो हो रहा है, वो कौन सा पैटर्न है? अच्छा, वन नाइन ज़ा तो हम सबको पता है नाइन होता है, चाहे मैं जीरो नाइन लिखूं चाहे नाइन लिखूं, डज नॉट मैटर्स मच। अच्छा, ट्वेल्व नाइन से क्या होता है? वन जीरो एट होता है, ठीक है, यहाँ तक तो सबको याद होगा, लेकिन वन टू थ्री इंटू में नाइन किसी को याद नहीं होगा। तो हम इसको कैसे सॉल्व करें? आप एक चीज़ ये यहाँ पे देख रहे होंगे कि nine eight seven six five four, एक एक नंबर पीछे, आगे के नंबर छोड़ दीजिए, पीछे के एक एक नंबर आप देखिए तो एक एक डिजिट कम होते जा रहा है, है ना। तो अगर मैं बोलूं आपसे कि अगला जो नंबर होगा जो मैंने अभी लिखा है one two three four five six seven into में नाइन, ये क्या होगा? विदाउट कैलकुलेटर आप गेस करने की कोशिश करें। Nine eight seven six five four क्या आएगा? ओके सॉरी, ये मे बी ओके, तो ऑफ कोर्स अगला नंबर हमारा थ्री आएगा, ठीक है। अच्छा, आप आगे देखेंगे तो जो नंबर है उसके अगले डिजिट पे ऑलवेज ज़ीरो आ रहा है। ज़ीरो एट सेवन के आगे, ज़ीरो सिक्स के आगे, ज़ीरो फाइव के, फोर के, तो थ्री के भी आगे ज़ीरो आ जाएगा। ओके, नाउ अब मैं वन कितनी बार लिखूं? यहाँ पे ज़ीरो बार है, यहाँ पे एक दो तीन है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे एक दो तीन पाँच है, तो यहाँ पे मेरे को कितनी बार लिखना चाहिए? ऑफ कोर्स सिक्स टाइम्स। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सॉरी हाँ, तो सिक्स टाइम्स हो गया। अच्छा एक और, तो ये आपने देखा कितनी बड़ी मल्टीप्लिकेशन आपने करके दिखा दिया एक सेकंड के अंदर। आपने बस पैटर्न को देखा एंड आपने अगला नंबर क्या होगा आपने बता दिया। Seven one two three four five six seven eight into में नाइन भी बता सकते हो आप इस तरीके से। अच्छा एक और चीज़ आप यहाँ पे देखो तो जो सम हो रहा है ये भी नाइन हो रहा है। नाइन प्लस जीरो नाइन होता है, एट प्लस वन नाइन होता है, seven eight and nine six seven eight nine, five six seven eight nine, four five six seven eight nine, ये भी नाइन हुआ, और इसका भी सम अगर हम देखें तो three four five six seven eight nine तो इन सब का सम अगर आप देखो तो ये नाइन बना रहा है। तो बिकॉज़ नाइन से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये एक डिफरेंट पैटर्न हमने देखा एक मल्टीप्लिकेशन में। अब दूसरे वाले पर हम आते हैं। दूसरा वाला क्या है कि वन इंटू में वन वन होगा। अच्छा इलेवन इंटू में इलेवन बहुत लोगों को याद ना हो तो हमें आप मल्टीप्लाई करके देख लें। Eleven square one twenty one होता है, ये तो याद ही होगा तो इस तरीके से आप रिलेट कर लें, या आप अगर ऐसे देख मल्टीप्लाई आप करके देख लें बेटर रहेगा। तो आप ये देखेंगे, लेकिन वन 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 इंटू में वन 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 क्या होगा? अब हम ये सोचेंगे कि क्या होगा, कैसे होगा, तो इसमें भी एक पैटर्न बन रहा है। इलेवन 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 इसको अगर हम इस वे में लिखते हैं एंड ऐड ऐड करते हैं तो ये one one plus one two और ये वन हो गया तो वन ट्वेंटी वन आ गया। अच्छा अगर इसको मुझे देखना है तो मैं कैसे लिखूँगा? One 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 and one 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 but ये तो मेरे को ख्याल से उतना करेक्ट आ नहीं रहा है। ये तो आ रहा है वन टू टू वन आ रहा है तो ये तो नहीं है सही। तो इट्स नॉट करेक्ट ये वाला हर जगह पैटर्न फॉलो नहीं होता है। ये सिर्फ़ मल्टीप्लिकेशन विद इलेवन के साथ होता है, वो मैं बाद में बताऊँगा। यहाँ पे एक पैटर्न आप देखिए, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो था, दोनों तरफ़ ज़ीरो एंड सेंटर में वन था, सेंटर में टू, सेंटर में थ्री, सेंटर में फोर। अगला नंबर क्या आएगा? सेंटर में फाइव। अच्छा दोनों के हर जगह एक्सटीरियर में मेरे को वन दिख रहा है और जो सेंटर नंबर है हम वन से काउंटिंग वहाँ तक लिख रहे हैं। जैसे four is a centre number यहाँ पे, तो फोर के तक मैं वन से काउंटिंग लिख रहा हूँ, one two three four and four three two one. तो फाइव में भी यही करूँगा मैं, one two three four five, five four three two one and one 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 one, wait, one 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 into में वन वन इंटू में triple one is one two three four five four three two one. And this is a beauty of mathematics, this is a beauty of pattern कि हमने बस एक सेंटर नंबर को कैच किया, क्योंकि सेंटर नंबर वन है, यहाँ पे सेंटर नंबर टू है, दो नंबरों के बीच में, दो नंबरों के बीच में इधर से अगर मैं एक पेयर हटा दूँ, इधर से दो नंबर का पेयर हटा दूँ तो ये सेंटर है, इधर से तीन नंबर है, इधर से भी तीन नंबर हटा दूँ तो ये फोर है, इधर से चार नंबर, इधर से चार नंबर हटा दूँ तो ये फाइव एक सेंटर नंबर है। तो इसी तरीके से सेंटर नंबर को मैंने बस पकड़ा और मेरे को दिख गया कि ओके सेंटर नंबर अगर थ्री है तो इसके काउंटिंग इधर से इधर और इधर से इधर सीधा काउंटिंग चल रहा है और इधर से इधर उल्टा काउंटिंग चल रहा है। इधर आप देख रहे हैं तो one two three four five centre number है ये, फाइव तक सीधे काउंटिंग चली एंड फाइव से देन ऑपोजिट काउंटिंग चली। या आप इधर से भी बोल सकते हैं कि वन टू थ्री फोर इधर से सीधी चली है और five four three two one इधर से उल्टी चली। तो this is a thing, this is a beauty of mathematics कि किस तरीके से हम patterns देख रहे हैं।
ये वीडियो ऑलरेडी सिक्स मिनट्स तक की चली गई है, दो Patterns ही बताने में। अब व्हाट्स योर होमवर्क बेसिकली आपका होमवर्क क्या है कि you have to find more beautiful patterns than me I want कि मेरे सब्सक्राइबर्स मेरे से भी अच्छी Patterns को फाइंड करें और उसको नीचे कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि okay this can be a new pattern आप ढूंढिए, आपको और कहाँ से अपनी नंबर्स को मल्टीप्लाई करके देखिए। इस तरीके की और भी डिफरेंट डिफरेंट Patterns आपके सामने आएँगे डेफिनेटली आएँगे। उन चीज़ों को देखिए, आपको कुछ और मैथमेटिक्स में लगता है कि okay this also shows a beauty of mathematics तो आप उसको भी कमेंट करके आप मेरे को दिखा सकते हैं। तो what's your homework your homework is to find more patterns मैंने तो यहाँ पे दो बताया है, दो बताने में ही छः मिनट पूरे हो गए हैं। मैं और अगर और बताने के लिए मेरे पास अभी उतना टाइम नहीं है। अगर आने वाले वीडियोस में डेफिनेटली अगर मेरे को कोई पैटर्न अच्छा मिलेगा तो फिर मैं डेफिनेटली आपको बताऊंगा। तो आगे आने वाले वीडियोस में Patterns कुछ आ सकते हैं और डिफरेंट टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी सोच रखे हैं, हम उन पर वीडियो करेंगे। उसके बाद आपका काम क्या है कि होमवर्क करना है, पैटर्न ढूंढिए, maths के साथ खेलिए, मज़े करिए। Have a nice day ahead, good bye.